हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारी कहानियां देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकॉन पर क्लिक करना मत भूलिएगा।
रात के यही कोई साढ़े नौ बज रहे थे, लेकिन अक्षरा जिस रास्ते पर चल रही थी वो बिल्कुल सुनसान था। बीच बीच में कुत्ते के भौंकने की आवाज आ रही थी। वो कभी मोबाइल के मैप की ओर देखती तो कभी अपने हाथ में पकड़े विजिटिंग कार्ड के पते की ओर। आखिर कहाँ है ये घर? पिछले आधे घंटे से मैं परेशान हूँ, ये पता मिल ही नहीं रहा है और ना ही यहाँ आसपास कोई आदमी दिख रहा है जिससे मैं इस पते के बारे में पूछ सकूं। अक्षरा के चेहरे पर परेशानी साफ देखी जा सकती थी। तभी उसके मोबाइल की घंटी बजी। उसने कॉल करने वाले का नाम देखा तो वो नहीं दिख रहा था। वो कॉल एक अननोन नंबर से था। उसने फोन उठाया तो दूसरी ओर से आवाज आई,
हेलो अक्षरा।
कौन?
अरे मैं चांद, चांद कुमार।
ओ सॉरी सर, आपका ये नंबर सेव नहीं है ना? सर मैंने आपके उस नंबर पर बहुत ट्राई किया लेकिन वो स्विच ऑफ आ रहा था। सर मैं बहुत परेशान हो गई हूँ, ये इलाका मेरे लिए बिल्कुल नया है, मैं आपके दिए पते पर नहीं पहुंच पा रही हूँ।
ओहो कोई नहीं, तुम अपनी लोकेशन बताओ, मैं तुमको लेने आ रहा हूं।
अक्षरा ने चांद कुमार को अपनी लोकेशन बताई। चांद कुमार उसे लेकर अपने घर पहुंचा। अक्षरा को वो घर बहुत ही अजीब लग रहा था। उसे ये भी लग रहा था चांद कुमार जैसा बड़ा डायरेक्टर ऐसी थर्ड क्लास जगह पर उसे क्यों बुलाया। सर कुछ अजीब नहीं है ये जगह?
<laughs> अजीब तो है, लेकिन कितनों की किस्मत मैंने इसी घर से बनाई है। आज तुम भी उन लोगों में शामिल हो जाओगी।
उसके बाद चांद कुमार ने अक्षरा को वहीं सोफे पर बैठने के लिए कहा और खुद किचन में गए और वहां से पीने के लिए कोल्ड ड्रिंक्स और खाने का स्नैक्स लेकर उसके पास आए। अरे सर, आपने क्यों तकलीफ की?
इसमें तकलीफ की क्या बात है, वैसे भी आज यहां का नौकर छुट्टी पर है, तो ये सब तो मुझे ही करना होगा। वैसे आई लव डूइंग दिस। मुझे तुम्हारे जैसे खूबसूरत मेहमानों का स्वागत करना बहुत पसंद है।
ऐसा बोलते हुए चांद कुमार ने अक्षरा को अजीब नजरों से देखा और उसे पीने को ड्रिंक्स दिए। अक्षरा कोल्ड ड्रिंक पीते और स्नैक्स खाते हुए बोली कि सर आपकी फिल्म कब शुरू होगी? आई I mean mean, आपने जिस प्रोजेक्ट के लिए उस दिन कहा था और मेरा ऑडिशन कब होगा? आज ही होगा ना?
<laughs> तुम सवाल बहुत करती हो और मुझे ज्यादा सवाल करने वाले पसंद नहीं है।
सॉरी सर।
फिक्र मत करो, मेरे असिस्टेंट थोड़ी देर में पहुंचने वाले हैं।
लेकिन चांद कुमार से बातें करते हुए अब अक्षरा की आंखें बोझिल हो रही थी। थोड़ी देर बाद वो बेहोश हो गई। अक्षरा को बेहोश देखकर चांद कुमार खिलखिलाकर हंस पड़ा।
आज से तू भी बन गई मेरी हीरोइन, तू भी हो ही जाएगी फेमस। <laughs> चांद कुमार नाम है हमारा, हमने डूबतों की किस्मत को संवारा। <laughs>
चांद कुमार एक बार फिर से अपने मंसूबे में कामयाब हो गया था। कुछ दिनों पहले की बात है। चिलचिलाती गर्मियों के दिन थे। ऐसा लगता था कि सूरज सब कुछ जला देगा। इतनी तेज गर्मी के कारण सड़क पर लोग भी कम ही दिखाई देते। शरीर को झुलसा देने वाली उस तेज गर्मी में भी अक्षरा पैदल ही तेज कदमों से चली जा रही थी। वो बार बार अपनी घड़ी की ओर देख रही थी और मन ही मन खुद से बातें कर रही थी। मैं तो बहुत लेट हो गई हूँ। दस बजे का ही समय था और साढ़े बारह बजने को आए। कहीं ऑडिशन खत्म ना हो गया हो। अक्षरा भोपाल की है। पिछले दस महीने से वो मुंबई में रहकर एक्ट्रेस बनने के लिए स्ट्रगल कर रही है। एक स्टूडियो से दूसरे स्टूडियो, एक जगह से दूसरी जगह जाकर वो थक चुकी है। लेकिन उसका हौसला और हिम्मत नहीं थका है। तभी तो कई सारे रिजेक्शन के बावजूद भी उसे उम्मीद है कि उसकी किस्मत का सितारा एक दिन मुंबई शहर में जरूर चमकेगा। यही सब सोचते वो विराटन स्टूडियो पहुंची, जहां पर नई फिल्म के लिए ऑडिशन चल रहे थे। ओह माय गॉड, इतनी भीड़! मुझे तो लग रहा था कि मैं लेट हो गई हूँ, लेकिन भीड़ देखकर लगता है कि शाम के पहले मेरी बारी नहीं आएगी। कोई नहीं, शाम को आए चाहे रात को, ऑडिशन तो देना ही है। अक्षरा दिखने में बहुत सुंदर है, एक्टिंग भी अच्छी करती है। उसके पिता नहीं चाहते थे कि वो फिल्म लाइन में जाए, लेकिन उसने तो जिद ही पकड़ ली। कुछ महीने पहले की बात है।
अरे बेटा, तुम समझती क्यों नहीं? फिल्म लाइन अच्छे लोगों के लिए नहीं है।
तो क्या इतने बड़े बड़े जो स्टार हैं, जिनके पास दौलत है, शोहरत है, करोड़ों फैन हैं जिनके, वो सब बुरे लोग हैं? अक्षरा को फिल्म लाइन से प्यार था। उसे हीरोइन बनकर अपने पिता और अपने शहर का नाम रोशन करना था। पिता के लाख समझाने के बाद भी वो अपने पिता को बिना बताए मुंबई के लिए निकल गई। मुंबई में उसकी दोस्त अंजलि रहती थी। वो उसी के साथ रहने लगी। अंजलि एक मल्टीनेशनल कंपनी में मैनेजर थी। पुराने पलों को याद करते हुए अक्षरा अपनी बारी आने का इंतजार करने लगी। शाम को छह बजे उसके ऑडिशन की बारी आई। डायलॉग तो उसे पहले ही मिल गया था। इतनी देर में वो उसे याद भी कर चुकी थी। अंदर स्टूडियो में डायरेक्टर चांद कुमार अपने दो असिस्टेंट के साथ ऑडिशन ले रहे थे। वो अंदर गई।
अक्षरा, तैयार हो तुम?
जी सर।
डायलॉग याद है ना?
जी।
ठीक है, roll, camera, start sound, action.
Akshara ने ऑडिशन दे दिया। वो थोड़ा बोल्ड सीन था। अक्षरा उसे करते हुए थोड़ी घबराई सी थी, लेकिन डायरेक्टर के हाव भाव से वो समझ गई कि वो खुश नहीं है।
क्या है ये? क्या है? आखिर तुम यंगस्टर्स को हो क्या गया है? ऐसे परफॉर्म करोगी तो कभी सक्सेसफुल नहीं बन पाओगी।
सॉरी सर, एक बार फिर से दूं ऑडिशन?
सर के पास इतना टाइम नहीं है, चलो जाओ, दूसरों को भी तो चांस मिलना चाहिए।
अक्षरा ये मौका खोना नहीं चाहती थी। उसने फिर से चांद कुमार से रिक्वेस्ट किया। उसके बार बार के रिक्वेस्ट से चांद कुमार पिघल गया। वो उसके पास आया और बोला,
देखो अक्षरा, तुम बहुत ही सुंदर हो देखने में, डायलॉग डिलीवरी भी ठीक है, लेकिन इमोशन नहीं आ रहे हैं। और तुम्हें तो पता है ना कि बिना इमोशन के सब जीरो है।
एक मौका और दे दीजिए ना, शायद मैं नर्वस हो गई थी इसलिए हंड्रेड परसेंट नहीं दे पाई।
देखो, ऐसा है कि सुबह से शाम तक ऑडिशन ले लेकर मैं थक गया हूं, इसलिए एक काम करो, तुम कल आ जाओ, लेकिन कल यहां नहीं आना है।
उसके बाद चांद कुमार ने अपनी जेब से कार्ड निकाला और उसे देते हुए कहा,
कल इस पते पर तुम आ जाओ, सब ठीक रहा तो मेरे अगले प्रोजेक्ट की हीरोइन तुम ही होगी।
अक्षरा को चांद कुमार की असलियत के बारे में पता नहीं था। उसने ना जाने कितनी लड़कियों का जीवन फिल्मों में काम दिलाने के नाम पर बर्बाद किया था। वो फिल्में तो बनाता था, लेकिन वो फिल्में सभ्य समाज के देखने लायक नहीं थी। अगली सुबह जब अक्षरा की नींद खुली तो उसे एहसास हो रहा था कि उसके साथ कुछ बुरा हो चुका है। उसने आसपास चांद कुमार को ढूंढने की कोशिश की, लेकिन वो तो वहां था ही नहीं। हाँ, उसके बगल में पचास हजार रुपए का एक चेक और एक चिट्ठी रखी थी। अक्षरा उसे पढ़ने लगी।
Welcome to our industry Akshara. हमारी इंडस्ट्री को गंदा कहा जाता है, लेकिन सच कहूं तो इससे साफ तो कोई इंडस्ट्री है ही नहीं। बस थोड़ा सा समझौता ही तो करना पड़ता है और थोड़े से बोल्ड सीन। इस बार वो सीन बेहोशी की हालत में करवाए। आशा है अगली फिल्म में तुम होश में वो सीन करोगी। अक्षरा, एक बात और, ये जो घर है वो सिर्फ एक दिन के लिए मैंने किराए पर लिया था, ये मेरा घर नहीं है, इसलिए तुम जल्दी से वहां से निकल जाना। और हां, तुम्हारे पास मैंने पचास हजार का चेक भी छोड़ा है, ये तुम्हारी पहली कमाई का चेक है और अभी ऐसे न जाने कितने चेक तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। मैं जल्द ही तुम्हें कॉन्ट्रैक्ट करूंगा अपनी नई फिल्म के लिए। तब तक के लिए गुड बाय। और एक सबसे जरूरी बात, ये सब तुम किसी को बताना मत, क्योंकि इससे तुम्हारी इज्जत ही बाजार में नीलाम होगी।
अक्षरा ने चांद कुमार के फोन नंबर पर लगातार ट्राई किया, लेकिन वो नंबर बंद था। अक्षरा के पैर कांप रहे थे, उसका हलक सूख रहा था। लेकिन घर पहुंचते ही उसकी दोस्त अंजलि ने उसे एक और शॉकिंग न्यूज दी, जिसे सुनकर वो रोने लगी। यार, मुझे पता नहीं था कि वो डायरेक्टर चांद कुमार इतना गिरा हुआ आदमी है और वो ऐसी वैसी फिल्में बनाता है। तेरी वीडियो हर जगह वायरल हो रही है अक्षरा। सब खत्म हो गया अंजलि, सब खत्म हो गया। मेरे सारे सपने, मेरी मेहनत, मेरी तपस्या सब उस चांद कुमार ने बर्बाद कर दी। लेकिन मैं उसे छोड़ूंगी नहीं। पागल है क्या? क्या करेगी उसका? चांद कुमार बड़ा नाम है, उसकी बड़ी पहचान है हर जगह। तुम उसका कुछ नहीं बिगाड़ पाओगी। नहीं अक्षरा, कानून के आगे कोई बड़ा या छोटा नहीं होता। और वैसे भी अगर आज मैं चुप बैठ गई तो कल कोई और अक्षरा उसकी शिकार होगी जो मैं नहीं होने दूंगी। अक्षरा अंजलि को लेकर पुलिस थाने गई। उसने इंस्पेक्टर राघवन को सारी बातें बताई।
राघवन बहुत ही ईमानदार पुलिस अफसर था। उसने अपने सीनियर से ये बात बताई और उनसे परमिशन लेकर उसकी गिरफ्तारी का वारंट निकलवा दिया। थोड़ी देर बाद तो ये खबर पूरे शहर में फैल गई कि चांद कुमार एक बदमाश और अय्याश किस्म का डायरेक्टर है जो लड़कियों के सम्मान का सौदा करता है।
इस लड़की ने तो सारा गुड़ गोबर कर दिया। मुझे नहीं पता था कि ये इस तरह जाकर सब बक देगी। बरसों से मैंने जो इज्जत कमाई थी, इसने नीलाम कर दिया। मुझे जल्द से जल्द ये देश छोड़कर बाहर जाना पड़ेगा। मुझे इसी समय एयरपोर्ट निकलना होगा।
चांद कुमार देश छोड़ने की फिराक में था, लेकिन पुलिस को उसके इरादों का पता था। तभी तो उन्होंने एयरपोर्ट पर मजबूत घेराबंदी की हुई थी। चांद कुमार एयरपोर्ट से पकड़ा गया। पुलिस ने उसे जेल भेज दिया। अक्षरा ने चांद कुमार जैसे डायरेक्टर को जेल भिजवाकर फिल्म इंडस्ट्री में तहलका मचा दिया। सभी उसके साहस की तारीफ करने लगे। हालांकि अक्षरा अब भी स्ट्रगल कर रही है, लेकिन उसको लगता है कि एक दिन उसका सितारा जरूर चमकेगा।
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? हमारी कहानियां देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकॉन पर क्लिक करना मत भूलिएगा।